साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज की हमारी साखी का विषय है कि अपनी ईमानदारी को किसी भी हालात में मत छोड़िएगा। चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, काम की तलाश में इधर उधर धक्के खाने के बाद निराश होकर जब शाम घर वापस लौटने लगा तो पीछे से आवाज़ आई, ए भाई, यहाँ कोई मजदूर मिलेगा क्या? उसने पीछे मुड़कर देखा तो पाया कि एक झुकी हुई कमर वाला बूढ़ा तीन गठरियाँ उठाए हुए खड़ा था। उसने कहा, हाँ बोलो, क्या काम है, मैं ही मजदूरी कर लूँगा। तो बूढ़ा व्यक्ति बोला कि मुझे रामगढ़ जाना है, दो गठरियाँ मैं उठा लूँगा, पर मेरी ये तीसरी गठरी बहुत भारी है। इस गठरी को तुम रामगढ़ पहुँचा दो, बदले में मैं तुम्हें दो रुपए दूंगा। बोलो, काम मंजूर है? तो श्याम ने कहा, ठीक है, कोई बात नहीं, आप बुजुर्ग हैं, आपकी इतनी मदद करना तो वैसे भी मैं अपना फ़र्ज समझता हूँ। इतना कहते हुए गठरी उठाकर उसने अपने सर पर रख ली, किंतु गठरी रखते ही शाम को गठरी के भारीपन का एहसास हुआ। उसने बूढ़े व्यक्ति से कहा कि ये गठरी तो काफ़ी भारी है। तो बूढ़े व्यक्ति ने कहा, हाँ, इसमें एक एक रुपए के सिक्के हैं। उस बूढ़े व्यक्ति ने लगभग फुसफुसाते हुए ये कहा। जब श्याम ने सुना तो सोचा, होंगे मुझे क्या, मुझे तो अपनी मजदूरी से मतलब है, ये सिक्के भला कितने दिन चल पाएंगे। तभी उसने देखा कि बूढ़ा व्यक्ति उस पर नज़र रखे हुए है। तो श्याम ने सोचा कि ये बूढ़ा ज़रूर ये सोच रहा होगा कि कहीं ये भाग तो नहीं जाएगा, पर मैं तो ऐसी बेईमानी और चोरी करने में विश्वास नहीं रखता। मैं सिक्कों के लालच में फंसकर किसी के साथ बेईमानी तो बिल्कुल नहीं करूँगा। तो चलते चलते आगे एक नदी आ गई। श्याम तो नदी पार करने के लिए झट से पानी में उतर गया, पर वो बूढ़ा नदी के किनारे खड़ा रहा। उसने बूढ़े की ओर देखते हुए पूछा, क्या हुआ, आप रुक क्यों गए? बूढ़ा बोला, मैं बूढ़ा आदमी हूँ, मेरी कमर ऊपर से झुकी हुई है, दो दो गठरियों का बोझ मैं नहीं उठा सकता, कहीं मैं डूब कर नदी में मर ही ना जाऊं। तुम एक गठरी और उठा लो, मजदूरी की चिंता ना करना, मैं तुम्हें एक रुपया और दे दूंगा। श्याम ने कहा, ठीक है, लाओ। तो बूढ़े ने कहा, पर इसे लेकर कहीं तुम भाग तो नहीं जाओगे? श्याम ने कहा, क्यों भला मैं क्यों भागने लगा? तो बूढ़ा बोला, भाई आजकल किसी का भरोसा नहीं, फिर मेरी इस गठरी में चांदी के सिक्के जो हैं। तो श्याम ने बूढ़े से कहा कि मैं आपको ऐसा चोर बेईमान दिखाई दे रहा हूँ क्या? आप बेफिक्र रहें, मैं चांदी के सिक्कों के लालच में किसी को धोखा देने वालों में से बिल्कुल नहीं हूँ। लाइए ये गठरी भी मुझे दे दीजिए। दूसरी गठरी उठाकर उसने नदी पार कर ली। चांदी के सिक्कों का लालच भी शाम को डिगा नहीं पाया। थोड़ी दूर आगे चलने के बाद सामने एक पहाड़ी आ गई। तो शाम तो धीरे धीरे पहाड़ी पर चढ़ने लगा, पर बूढ़ा व्यक्ति अभी तक नीचे ही रुका था। श्याम ने कहा, आइए ना, फिर से क्यों रुक गए?
बूढ़ा आदमी बोला, मैं बूढ़ा हूँ, ठीक से चल तो पाता नहीं, ऊपर से कमर पर एक गठरी का बोझ और और उसके ऊपर भी इस पहाड़ की दुर्गम चढ़ाई। श्याम ने कहा, लाइए ये गठरी भी मुझे दे दीजिए, बेशक और मजदूरी मत देना। पर बूढ़े ने कहा, इसे कैसे दे दूं, इसमें तो सोने के सिक्के हैं, अगर तुम इन्हें लेकर भाग गए तो मैं बूढ़ा तुम्हारा पीछा भी नहीं कर पाऊंगा। श्याम ने कहा, मैंने आपको कहा ना मैं ऐसा आदमी नहीं हूँ, ईमानदारी के चक्कर में ही तो मुझे मजदूरी करनी पड़ रही है, वरना पहले मैं एक सेठ जी के यहाँ मुनीम की नौकरी करता था। सेठ जी मुझसे हिसाब में गड़बड़ करके लोगों को ठगने के लिए मुझ पर दबाव बनाते थे। तब मैंने ऐसा करने से मना कर दिया और मैं उनकी नौकरी छोड़कर चला आया। उसने यूं अपना बड़प्पन जताने के लिए गप हाँकी। तो इसके बाद बूढ़े ने कहा, पता नहीं तुम सच कह रहे हो या झूठ, खैर उठा लो ये सोने के सिक्कों वाली तीसरी गठरी भी। मैं धीरे धीरे आता हूँ, अगर तुम मुझसे पहले पहाड़ी पार कर लेना तो दूसरी तरफ रुक कर मेरा इंतज़ार करना। तो श्याम सोने के सिक्कों वाली गठरी उठाकर चल पड़ा। बूढ़ा बहुत पीछे रह गया था। श्याम के दिमाग में आया कि अगर मैं भाग भी गया तो ये बूढ़ा तो मुझे पकड़ भी नहीं सकता और मैं ये तीन गठरियाँ मिलने के बाद एक ही झटके में मालामाल हो जाऊंगा। मेरी पत्नी जो रोज़ मुझे कोसती है वो कितना खुश हो जाएगी। इतनी आसानी से मिलने वाली दौलत ठुकराना भी बेवकूफ़ी होगी। एक ही झटके में मैं धनवान बन जाऊंगा। पैसा होगा तो इज्जत, ऐशो आराम अपने आप मुझे सब कुछ मिलेगा। तो कहने की बात यह है कि श्याम के मन में तो लालच आ गया था। वो बिना पीछे देखे भाग खड़ा हुआ। तीन तीन भारी गठरियों का बोझ उठाए भागते भागते उसकी सांस फूल गई। वो तीनों गठरियों को अपने घर ले आया। घर लाकर उसने गठरियां खोल कर देखी तो उसने अपना माथा पीट लिया। गठरियों में सिक्कों के जैसे बने हुए मिट्टी के ढेले ही थे। तो श्याम उन्हें देखकर ये सोच में पड़ गया कि उस बूढ़े व्यक्ति को इस तरह का नाटक करने की क्या ही ज़रूरत थी। तभी उसकी पत्नी को, यानी कि श्याम की पत्नी को, सिक्कों के ढेर में से कागज़ मिला जिस पर लिखा था, ये नाटक इस राज्य के खजाने की सुरक्षा के लिए ईमानदार सुरक्षा मंत्री खोजने के लिए किया गया था। परीक्षा लेने वाला बूढ़ा और कोई नहीं, स्वयं महाराजा ही थे। अगर तुम भागते ना तो तुम्हें मंत्री पद और मान सम्मान सब कुछ मिलता, लेकिन अब कुछ नहीं हो सकता। साध संगत जी, हम सभी को भी जीवन में सचेत रहना चाहिए। ना जाने जीवन देवता कब हम में से किसकी परीक्षा ले ले, पर लोभनों में ना डिग कर सिद्धांतों को पकड़े रहने में ही दूरदर्शिता है। साध संगत जी, एक बहुत बड़ा चोर था जिसका नाम था मुरारी लाल। वो अपने गांव के सबसे बड़े चोरों में से एक था। वो रोजाना जेब में चाकू डालकर रात को लोगों के घर में चोरी करने जाता। पेशे से वो चोर था, लेकिन हर एक इंसान चाहता है कि उसका बेटा अच्छे स्कूल में पढ़े, तो यही सोचकर उसने अपने बेटे का दाखिला एक अच्छे स्कूल में करवा दिया था। तो जो मुरारी का बेटा था वो पढ़ने में बहुत होशियार था, लेकिन पैसे की कमी की वजह से वो बारहवीं कक्षा के बाद पढ़ नहीं पाया।
अब कई जगह उसने नौकरी के लिए आवेदन भी दिया, लेकिन कोई उसे नौकरी पर नहीं रखना चाहता था। एक तो चोर का बेटा और ऊपर से केवल बारहवीं पास, तो उसे नौकरी कैसे मिलती। अब बेचारा वो बेरोजगार की तरह दिन रात घर पर पड़ा रहता। मुरारी को बेटे की चिंता हुई तो उसने सोचा कि क्यों ना इसे मैं अपना चोरी का काम ही सिखा दूं, जैसे मैंने चोरी करके अपना गुजारा किया ये भी कर लेगा। तो यही सोचकर मुरारी एक दिन बेटे को साथ ले गया। रात का समय था, दोनों चुपके चुपके एक इमारत में पहुंचे। उस इमारत में कई कमरे थे और सभी कमरों में रोशनी थी। देखकर लग रहा था कि ये किसी अमीर इंसान की हवेली है। मुरारी बेटे से बोला, आज हम इस हवेली में चोरी करेंगे, मैंने पहले भी यहाँ पर कई बार चोरी की है, खूब माल मिला है। लेकिन बेटा लगातार हवेली के आगे वाली लाइट को ही देखे जा रहा था। मुरारी बोला, देर ना करो, जल्दी अंदर चलो वरना कोई देख लेगा। लेकिन उसका बेटा तो अभी भी रोशनी को ही निहार रहा था। वो करुण स्वर में बोला, पिताजी मैं चोरी नहीं कर सकता। मुरारी बोला, तू पागल हो गया है क्या, जल्दी अंदर चल। बेटा बोला, पिताजी जिसके यहाँ से हमने कई बार चोरी की, देखिए आज भी उसकी हवेली में रोशनी है और हमारे घर में आज भी अंधकार है। मेहनत और ईमानदारी की कमाई से इनका घर आज भी रोशन है और हमारे घर में पहले भी अंधकार था और आज भी है। मैं भी ईमानदारी और मेहनत से कमाई करूँगा और उस कमाई के दीपक से मेरे घर में भी रोशनी होगी। मुझे ये जीवन में अंधकार भर देने वाला काम नहीं करना। तो मुरारी की आंखों से आंसू आ गए। उसके बेटे की पढ़ाई आज सार्थक होते हुए दिखाई दी। साध संगत जी, बेईमानी और चोरी से इंसान थोड़ी देर के लिए सुखी तो रह सकता है, लेकिन इससे उसके जीवन में हमेशा के लिए पाप और अंधकार आ जाता है। हमेशा अपने काम को मेहनत और ईमानदारी से करें। बेईमानी की कमाई से बने हुए पकवान भी ईमानदारी की सूखी रोटी के आगे फीके हैं। कुछ ऐसा करें कि आप समाज में सर उठाकर चल सकें। अगर आज की ये साखी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.